मैं इस सर आप हमारा थंबनेल लेके मेरे लाडलो आप समझ गए होंगे कि आज का जो सेशन है जी, आज का जो क्लास है एक राज्य से रिलेटेड है। हाँ, वो राज्य है सिक्किम राज्य। जी याद रखिएगा 16 मई को सिक्किम राज्य का स्थापना हुआ था। क्या बताया मेरे लाडलो कि 16 मई को सिक्किम राज्य का क्या हुआ था? स्थापना हुआ था। हाँ देखिए आज़ादी के बाद इसकी स्थापना किया गया है। हाँ संघ में शामिल किया गया। जी समझिएगा कि सिक्किम का स्थापना 16 मई 1975 को हुआ था। कब पता है? 16 मई 1975 को। याद रखिएगा मेरे लाडलो कि 16 मई 1975 को सिक्किम का स्थापना किया गया था। सिक्किम जो है ये जो स्थित है पूर्वोत्तर भाग में स्थित है। कौन सा भाग में स्थित है? पूर्वोत्तर भाग में सिक्किम स्थित है। हाँ याद रखिएगा सिक्किम गोवा के बाद दूसरा न्यूनतम वाला राज्य है। गोवा के बाद कौन है दूसरा? सिक्किम है। जी याद रखिएगा सिक्किम राज्य को जो स्थिति है वो पर्वतीय स्थिति है। कैसा आकार की है? पर्वतीय आकार की है। कैसा है? पहाड़ वाला राज्य है। ठीक है। और याद रखिएगा मेरे लाडलो जो सिक्किम राज्य की राजधानी है वो गंगटोक है। क्या बताएं? गंगटोक। हाँ और सिक्किम में छह जिला है। कितना जिला बताएं? छह जिला है। कहाँ पे? सिक्किम में। जी याद रखिएगा सिक्किम में जो विधानसभा 32 सीट है। कितने सीट बताएं? दांत 32 होता है ना, तो सिक्किम में 32 को क्या है? विधानसभा का सीट है। कहाँ? सिक्किम में। जी सिक्किम में जो वर्तमान समय में राज्यपाल जो है वो गंगा प्रसाद। जी मतलब गंगा, जी का मतलब क्या होता है? गंगा। तो जी पी गंगा प्रसाद याद रखिएगा सिक्किम के वर्तमान समय में क्या है? राज्यपाल है। हाँ और याद रखिएगा मेरे लाडलो सिक्किम के जो वर्तमान समय में जो मुख्यमंत्री है प्रेम सिंह तमांग। क्या नाम बताएं? प्रेम, प्रेम करो सिक्किम के लोगों से, क्या करो? प्रेम करो। तो प्रेम सिंह तमांग। जी याद रखिएगा मेरे लाडलो सिक्किम में लोकसभा की जो सीट है एक है। लोकसभा की सीट कितना बताएं? एक। और राज्यसभा का जो सीट है वो कितना है? एक है। इस राज्य की बात किया जाए कि जो साक्षरता है बिरासी दशमलव छः प्रतिशत। कितना बताएं? बिरासी दशमलव छः प्रतिशत। हाँ और याद रखिएगा ये जो विधानमंडल यहाँ के हैं एक सदनीय विधानमंडल है। कैसा है? एक सदनीय विधानमंडल है। कौन सा राज्य का? सिक्किम का। जी तिब्बत भाषा में सिक्किम को चावल की घाटी कहा जाता है। तिब्बती भाषा में सिक्किम को क्या कहा जाता है? चावल की घाटी कहा जाता है। कौन सा घाटी बोले? चावल की घाटी। हाँ याद रखिएगा भारत का जो बाईसवां राज्य है वो सिक्किम है।
भारत का बाईसवां जो राज्य है, याद रखिएगा मेरे लाडलो, वो सिक्किम है। जी, सिक्किम के जो पश्चिम में जो स्थित है वो नेपाल है। कौन है? नेपाल। बहुत खूबसूरत इलाका, एक तरफ सिक्किम, एक तरफ नेपाल की पहाड़ी है ना, एक तरफ माउंट एवरेस्ट, एक तरफ कंचनजंगा। हाँ, याद रखिएगा दक्षिण पूर्व में जो है वो भूटान है। दक्षिण पूर्व में कौन है? भूटान है। और दक्षिण में कौन है? पश्चिम बंगाल है। हाँ, अब पूरब में कौन है? तो चीन है। पूरब में कौन है? चीनी तिब्बत है। पश्चिम में कौन है? नेपाल। जी, बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जो सिक्किम में जो भाषा है सबसे अधिक जो बोली जाती है वो लेप्चा भाषा। कौन सा बोले? लेप्चा, अंग्रेजी, नेपाली और सिक्किमी। कहा जाता है कि सिक्किम में कंचनजंगा जो है दुनिया की तीसरी सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है, जिसको केटू बोलता है ना। हाँ, इसकी ऊंचाई याद रखिएगा आठ हजार पाँच सौ छियासी मीटर है। और नेपाली में कंचनजंगा को नेपाली में क्या कहा जाता है? जैसे बताया कि तिब्बती भाषा में सिक्किम को क्या कहा जाता है? चावल की घाटी कहा जाता है। उसी तरह नेपाली भाषा में, नेपाली में कंचनजंगा को कुंभकर्ण लंगूर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कुंभकर्ण लंगूर। जी, याद रखिएगा वर्तमान जो जनसंख्या है ची-, सिक्किम का six one zero five seven seven. जनसंख्या कितना बताएं? सिक्स वन जीरो, ऐसे याद करो, छः सौ दस पाँच सौ सतहत्तर। ये क्या है? कुल जनसंख्या वर्तमान का है। कहाँ का? सिक्किम का। याद रखिएगा मेरे लाडलो कि जो धर्म है हिंदू तथा वज्रयान बौद्ध धर्म। यहाँ की जो नृत्य है बहुत प्रसिद्ध नृत्य चमब्रुग, ये जो नृत्य मनाया जाता है, याद रखिएगा घरों को है ना, प्रवेश द्वार के जब गृह प्रवेश करते हैं तो आत्माओं को है ना, आत्माओं को भगाने के लिए, आत्माओं को दूर करने के लिए ये त्यौहार, यह नृत्य चमब्रुग जो है किया जाता है। हाँ, सिक्किम जो बना और उसका पहला जो मुख्यमंत्री बना था उसका नाम था काजी लहेदुप दोर्जी। काजी लहेदुप, क्या याद रखिएगा? काजी लहेदुप। हाँ, और जो पहला राज्यपाल बना था उसका नाम था बीबी लाल। क्या नाम बोले? बीबी लाल। जी, याद रखिएगा 16 मई 1975 से 16 मई 1975 से 9 जनवरी 1981 तक इस पद पर ये रहे। कौन? बीबी लाल। यहाँ पर कौन कौन सी फसल उगाया जाता है या पाया जाता है? इलायची अधिकतर मात्रा में पाया जाता है। अदरक, मक्का, संतरा और चावल इसकी मुख्य फसल है। कहाँ की? सिक्किम की। जी, चर्चा कर लेंगे कि चावल से बना एक लोकप्रिय व्यंजन, एक लोकप्रिय भोजन सेल रोटी, मीठा रोटी भी कहते हैं इसको, सेल रोटी को। हाँ, चावल से बना जो भोजन है उसको क्या बोला जाता है इसको? सेल रोटी। जी, यहाँ एक प्रसिद्ध मंदिर है जो ठाकुरबाड़ी मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है।
चीन सिक्किम का याद रखिएगा मेरे लाडलो, है ना, जो प्रसिद्ध मठ है उस मठ का नाम है रूमटेक मठ। क्या नाम बोले? रूमटेक मठ। सिक्किम की बात किया जाए तो सबसे बड़ा जो जिला है वो है मंगन जिला। कौन सा जिला बताएं? मंगन जिला। हाँ, और सिक्किम की बात किया जाए जो सबसे छोटा जिला है वो सोरंग जिला है। कौन सा जिला बताएं? सोरंग जिला। यह स्थापना से रिलेटेड बात था सिक्किम का। अगर आप हमारे वीडियो है ना पसंद हो तो आप वीडियो को ज़रूर शेयर करें, है ना, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, और अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद, thank you.